Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपका वर्कशीट नंबर थर्टी वन, विषय विज्ञान, कक्षा नौ, हमारी डेट बीस सितंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट में। हम जो पढ़ रहे थे उत्तक के बारे में, दो तरीके के उत्तक हमने पढ़े थे, एक सरल एक जटिल, है ना। तो सरल हमारा कंप्लीट हो चुका है, जिसके अंदर हमने क्या किया था, तीन तरीके के आपके जो सरल स्थायी उत्तक हैं, कौन से कौन से, पैरेन्काइमा, कॉलनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। आज हम आते हैं जटिल स्थायी उत्तक पर, जिस जो कौन से कौन से होते हैं, जाइलम और फ्लोएम होते हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। सरल उत्तक के बारे में हम जान चुके हैं। अब जो ये जटिल स्थायी उत्तक ये क्या है और इनका पादपों में जो पौधे होते हैं उनमें क्या काम होता है, क्या कार्य होता है, वो हम सीखेंगे, ठीक है। तो देखो, हम जानते हैं कि जो जटिल स्थायी उत्तक होते हैं क्या होते हैं। देखो, सरल क्या होते हैं, जो एक तरीके की कोशिकाओं से बने होते हैं, और जटिल स्थायी उत्तक क्या होते हैं, जो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, वो क्या होते हैं, जटिल स्थायी उत्तक। तो सभी कोशिकाएं मिलकर एक इकाई की तरह क्या करती हैं, एक काम करती हैं, कोई भी स्पेशल काम। तो जटिल स्थायी उत्तक दो प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से, जाइलम उत्तर उत्तक और दूसरा फ्लोएम उत्तक, ठीक है। दो प्रकार के होते हैं जटिल स्थायी उत्तक, जाइलम और फ्लोएम। तो दोनों उत्तक पादपों में जल, खनिज, भोजन का संवहन करते हैं, ठीक है ना। दोनों उत्तक क्या करते हैं, पादप में जल, खनिज और भोजन का संवहन करते हैं, और इसीलिए इन्हें हम क्या बोलते हैं, संवहन उत्तक भी कहते हैं, ठीक है। तो पादपों में यह उत्तक सामान्य तौर पर साथ साथ स्थित होते हैं, जिन्हें संवहन बंडल कहते हैं। इतने पास पास होते हैं कि बंडल की तरह दिखते हैं, तो इसलिए हम इनको संवहन बंडल भी कह देते हैं, ठीक है। उसके बाद है जटिल स्थायी उत्तक बड़े पौधों की एक विशेषता है, ठीक है। अब आता है जाइलम और फ्लोएम के बारे में अलग से पढ़ लेते हैं, क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, आपके एग्जाम में ज़रूर आता है यहाँ से क्वेश्चन, चाहे दो मार्क्स में आए चाहे तीन मार्क्स में आए, एक मार्क्स में भी आ आ सकता है। जाइलम देखो, जाइलम क्या होता है, इसकी संरचना अगर हम देखें तो जाइलम उत्तक पौधे का काष्ठीय भाग है। यह चार तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, ठीक है। काष्ठीय जो आपका लकड़ी वाला हिस्सा होता है ना वो। तो जाइलम कौन से कौन से चार हिस्से होते हैं, किन चार कोशिकाओं से मिलकर ये बना होता है, जाइलम ट्रैकिट वाह, जिसको हम वाहिनिका बोलते हैं, और एक क्या होता है वेसल, जो इंग्लिश में होता है वाहिका, ठीक है। जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर रेशे, ठीक है। तो जो जाइलम पैरेन्काइमा के अलावा जो अन्य परिपक्व जाइलम कोशिकाएं मृत होती हैं, सिर्फ पैरेन्काइमा जीवित होता है, बाकी जो ये तीनों हैं ये क्या होती है, मृत होती हैं, ठीक है। अब इनका कार्य क्या क्या है, देखो जो जाइलम उत्तक में वाहिका है और वाहिनिका है, ये जड़ से पौधे के विभिन्न भागों तक जल और खनिज लवण का ऊर्ध्वाधर संवहन करते हैं। मतलब पूरे जो पौधा है उसके अंदर जड़ों से लेकर ऊपर तक हिस्सों में जो आपका जल और खनिज पहुंचते हैं, मिनरल्स जो पहुंचते हैं और पानी पहुंचता है, वो जाइलम उत्तक में वाहिका और वाहिनिका पहुंचाते हैं। दूसरा जो जाइलम फाइबर है वो स्केलेनकाइमा के बने होते हैं और पौधे का को दृढ़ता प्रदान करते हैं, मजबूत मजबूती देते हैं ये। और फिर जाइलम पैरेन्काइमा ये क्या करते हैं, भोजन संग्रह व पश्वरीय संवहन में मदद करते हैं, ठीक है। ये तो हो गया जाइलम के बारे में। उसके बाद आता है हमारा फ्लोएम। फ्लोएम में देखो संरचना, फ्लोएम ऊतक चार प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, फ्लोएम के अवयव या संगठक भी कहते हैं। ये चार प्रकार की कोशिकाएं हैं, फ्लोएम के संगठक, चालनी नलिका, साथी कोशिकाएं, फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम रेशे, ठीक है। ये चार प्रकार की होती हैं। जैसे यहाँ पे एक को छोड़कर बाकी सारे मृत थे, ठीक है ना, यहाँ पे एक को छोड़कर बाकी सारे जीवित है, सिर्फ एक मृत है यहाँ पे, ठीक है। कौन से कौन से चार है, चालनी, साथी कोशिकाएं, फ्लोएम और फ्लोएम रेशे। तो यहाँ पे जो चालनी नालिका है ये छिद्रित भित्ति वाली तथा नालिकाकार कोशिका होती है, और जो फ्लोएम रेशे को छोड़कर सारे फ्लोएम की जो अन्य सभी कोशिकाएं हैं वो जीवित होती हैं। अब कार्य देख लेते हैं, इनके कार्य क्या क्या हैं। फ्लोएम पत्तियों से भोजन को पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है, जिसे भोजन जिसे भोजन का स्थानांतरण कहते हैं, ठीक है। और दूसरा जो फ्लोएम ऊतक है जाइलम के के असमान पदार्थों को कोशिकाओं में दोनों दिशाओं की ओर गति करा सकता है। इसमें तो सिर्फ नीचे से आपका जड़ से ऊपर आपका जाता है पौधे में, इसमें ऊपर और नीचे तो जाता ही जाता है, साथ में ऐसे भी साइडों में भी जा सकता है, ठीक है, दोनों दिशाओं में गति कर सकता है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो आज की वर्कशीट में आपके ये चार क्वेश्चंस दिए गए हैं, वन बाय वन चारों क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लेते हैं। पहला आपका प्रश्न है, जटिल स्थायी ऊतक क्या होते हैं, इनके नाम लिखिए। तो देखो जो जटिल स्थायी ऊतक है एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। जटिल स्थायी ऊतक दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले क्या पूछ रहा है, जटिल स्थायी ऊतक होते क्या हैं, तो आपको पता है सरल क्या होते हैं, सरल स्थायी ऊतक जो एक प्रकार की कोशिकाओं से बने हों, और जटिल स्थायी ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से बने होते हैं। नाम क्या क्या है, दो होते हैं आपके जटिल स्थायी ऊतक, दो प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से, जाइलम ऊतक और फ्लोएम ऊतक, ठीक है ना। नेक्स्ट है, ये हो गया फर्स्ट। आगे है सेकंड, संवहन ऊतक और संवहन बंडल क्या होते हैं। तो देखो जो जटिल, एक मिनट में इसको थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ यहाँ पे, है ना, प्रॉपरली आपको दिख नहीं रहा होगा, अब ठीक है। चलिए, संवहन ऊतक और संवहन बंडल क्या होते हैं। देखो दोनों जटिल ऊतक पादपों में जल, खनिज और भोजन का संवहन करते हैं। दो दोनों होते हैं, कौन से कौन से आपके जाइलम फ्लोएम, इसीलिए इनको हम क्या बोलते हैं, इन्हीं को हम संवहनक ऊतक भी कहते हैं, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम को। उसके बाद है संवहन बंडल क्या होता है, जो ये पादप है इसमें जो ऊतक है ये सामान्य एक जैसे होते हैं और साथ साथ स्थित होते हैं, ठीक है। ये स्थित की स्पेलिंग गलत है, इसको ठीक कर, ठीक है। तो ये साथ साथ होते हैं, एक जैसे होते हैं और साथ साथ होते हैं, तो एक बंडल बना लेते हैं, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, संवहन बंडल कहते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो का उत्तर। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। प्रश्न तीन क्या दिया हुआ है, देखो आपको जाइलम और फ्लोएम ऊतक के चार भागों के नाम और उनके कार्य। देखो इस क्वेश्चन का जो आंसर है मैं ऊपर बता देती हूँ। जो ये आपका तीसरा क्वेश्चन है ना, जाइलम और फ्लोएम ऊतक के चार भागों के नाम और उनके कार्य, ये मैं आपको वर्कशीट में ही बता रही हूँ। तीसरा क्वेश्चन, पहले जाइलम के जाइलम के भाग और उसके कार्य, फिर फ्लोएम के भाग और उसके कार्य, सेम टू सेम आपको जो ये ऊपर दिया हुआ ना यही है, ठीक है। ये लिखोगे आप प्रश्न नंबर, मैं दिखा देती हूँ एक मिनट, देखो, सबसे पहले क्या लिखोगे? जाइलम का लिखना है, ठीक है? तो ऊपर आप हेडिंग डालोगे जाइलम, या फिर ऐसे ही कर सकते हो। ऊपर आप क्या डालोगे? हेडिंग जाइलम डालोगे, और उसके क्या लिखने हैं? चार भाग लिखने हैं, तो आप लिखोगे ये चार तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है जाइलम ट्रैकेड, ये चारों लिख देने। यहाँ तक हो गया। यहाँ तक होने के बाद ये लाइन नहीं लिखनी, जाइलम पैरेन्काइमा के अलावा ये लाइन नहीं लिखनी, ठीक है ना, ये लाइन नहीं लिखनी आपको। उसके बाद आपको कार्य लिखना है, जाइलम के भाग लिखने थे और कार्य, फिर आपको ये कार्य वाली लाइन लिखनी है नीचे तक, ठीक है ना, यहाँ तक ये सारी लाइंस लिखनी है आपको, ठीक है ना, ये सारी, ठीक है। ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन था इसीलिए मैंने नहीं लिखा है, पाँच नंबर में आपका ये क्वेश्चन आ सकता है। वैसे तो ये आपकी जो हिंदी मीडियम है इसमें दोनों दे दिए है, जाइलम और फ्लोएम, इसलिए ज़्यादा बड़ा है। जो इंग्लिश मीडियम की आई हुई है ना उसमें सिर्फ जाइलम के पूछे हुए हैं भाग और उसका कार्य, फ्लोएम के नहीं पूछे हुए, तो इसमें वो छोटा क्वेश्चन है, लेकिन आपकी वर्कशीट में हिंदी मीडियम में ये बड़ा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो देखो जाइलम में आपको क्या लिखना है, एक बार आप ध्यान से सुन लो। जाइलम में क्या लिखोगे, पहले हेडिंग डालोगे जाइलम, फिर लिखोगे ये चार तरह की कोशिकाओं से बना होता है, ये चारों लिख देना, और उसके बाद लिखना है कार्य, तो ये जो कार्य है ये पूरा लिख देना आपको, ठीक है ना, ये सारा लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये हो गया जाइलम। फिर उसने फ्लोएम का पूछा है, फिर हेडिंग डाला फ्लोएम, ऐसे साथ साथ मत लिखना, पहले जाइलम लिख के, जैसे पहले यहाँ जाइलम लिखा उसके नीचे फिर फ्लोएम शुरू कर देना, फ्लोएम लिखा फिर लिख देना ये चार प्रकार की कोशिकाएं हैं, ये बना देना, ये ठीक है बना देना या फिर लिख देना, बनाना मत, और फिर इसके कार्य लिखने हैं यहाँ पे जो नीचे दिए हुए हैं आपकी वर्कशीट में, ठीक है ना, ये जो दिए हुए हैं यहाँ पे देखो, ये ये सारा आपको लिखना है फ्लोएम में, ऊपर वो बनाना है और नीचे ये लिखना है कार्य। ऊपर जो डिब्बे में बनाए हुए ना फ्लोएम के, वो चारों लिखने हैं और ये कार्य लिखना है, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं, आगे जो चौथा प्रश्न है वो क्या दिया हुआ है, जाइलम और फ्लोएम में अंतर स्पष्ट करना था। तो देखो जो सरल उत्तक, सॉरी एक मिनट, ये आपका गड़बड़ हो गया, अब ठीक है, ठीक है, वो गलती से मैंने सरल और जटिल उत्तक का वो कर दिया था वहाँ पे, इसको ठीक कर लेना थोड़ा सा, ठीक है। चलिए, तो जाइलम और फ्लोएम में अंतर स्पष्ट करना था। तो जाइलम क्या होगा, जाइलम जड़ों से जल और खनिज लवणों के को पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाता है, लेकिन फ्लोएम क्या करता है, जो तैयार भोजन है उसको पत्तियों से पौधों के अन्य भाग में पहुंचाता है। और जाइलम में क्या होता है, खनिज लवणों का परिवहन नलिकाओं एवं वाहिकाओं द्वारा होता है। इसमें जो भोजन है उसमें कौन करता है, चालनी नलिकाओं और सहायक कोशिकाओं द्वारा होता है। यहाँ पे नलिकाएं और वाहिकाएं मृत कोशिकाएं होती हैं, यहाँ पे चालनी नलिकाएं सहायक कोशिकाएं जीवित होती हैं। जाइलम में जो पदार्थों का स्थानांतरण होता है वाष्पोत्सर्जन आकर्षण बल के कारण होता है, और इसमें किसका होता है, प्रसारण दाब के कारण होता है, ठीक है। तो ये आपको जो डिफरेंस है, अंतर आप लिख सकते हो, तीन भी लिख सकते हो, लास्ट वाला ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। तो ये आपकी जो वर्कशीट है यहाँ पे पूरी होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.